महाभारत का युद्ध धर्म और अधर्म का युद्ध था। इच्छावश लोभवश दुर्योधन ने पांडवों के हक को छीना था। आखिरी समय में दुर्योधन और श्री कृष्ण ने एक दूसरे से क्या कहा, आज का हमारा वीडियो इसी वृतांत पर आधारित है। यह शल्य पर्व से लिया गया है। आप सबका हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। सनातन धर्म के साथ संबंधित ऐसे ही रोचक और जानकारी वर्धक वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक जरूर दबाइए। आइए अब चलते हैं वीडियो की ओर। भीम और दुर्योधन के गदा युद्ध में अतिघायल दुर्योधन से वीरगण वहां एकत्रित होकर भीमसेन से उपर्युक्त बातें कह रहे थे। भगवान श्री कृष्ण ने जब देखा कि पुरुष सिंह पांचाल और पांडव अयोग्य बातें कह रहे हैं, तब वे वहां उन सबसे बोले, नरेश्वर, मरे हुए शत्रु को पुनः मारना उचित नहीं। तुम लोगों ने इस मंदबुद्धि दुर्योधन को बार बार कठोर वचनों द्वारा घायल किया है। ये निर्लज्ज पापी तो उसी समय मर चुका था जब लोभ में फंसा और पापियों को अपना सहायक बनाकर विदुर, द्रोणाचार्य, कृपाचार्य, भीष्म तथा सृंजय के बारंबार प्रार्थना करने पर भी इसने पांडवों को उनका पैतृक भाग नहीं दिया। यह नराधम अब किसी योग्य नहीं है, न किसी का मित्र है और न शत्रु राजा। यह तो सूखे काठ के समान कठोर है। इसे कटु वचनों द्वारा अधिक झुकाने की चेष्टा करने से क्या लाभ? अब शीघ्र अपने रथों पर बैठो। श्री कृष्ण के मुख से यह आक्षेप युक्त वचन सुन दुर्योधन अमर्ष के वशीभूत होकर उठा और दोनों हाथ पृथ्वी पर टेक कर वहां बैठ गया। तत्पश्चात उसने श्री कृष्ण को पीड़ा देना प्रारंभ किया। वह बोला, कंस के दास के बेटे, मैं जो गदा युद्ध में अधर्म से मारा गया हूँ, इस कुकृत्य के कारण क्या तुम्हें लज्जा नहीं आती है? भीमसेन को मेरी जांघें तोड़ डालने का मिथ्या स्मरण दिलाते हुए तुमने अर्जुन से जो कुछ कहा था, क्या वह मुझे झांत नहीं है? सरलता से धर्मानुकूल युद्ध करने वाले सहस्रों भूमिपालों को बहुत से कुटिल उपायों द्वारा मरवाकर न तुम्हें लज्जा आती है और न ही इस बुरे कर्म से घृणा ही होती है। बलवान भूरिश्रवा का हाथ कट गया था और वे आमरण अनशन का व्रत लेकर बैठे हुए थे। उस दशा में तुमसे ही प्रेरित होकर महान सात्यकी ने उनका वध किया, जो प्रतिदिन शूरवीरों का भारी संहार मचा रहे थे। उन पितामह भीष्म का तुमने शिखंडी को आगे करके वध करवाया। दुर्मति अश्वत्थामा के सदृश नाम वाले एक हाथी को मारकर तुम लोगों ने द्रोणाचार्य के हाथ से शस्त्र नीचे डलवा दिया। क्या वह मुझे झांत नहीं है? इस नृशंस धृष्टद्युम्न ने पराक्रमी आचार्य को उस अवस्था में मार गिराया जिसे तुमने अपनी आंखों से देखा, किंतु मना नहीं किया। पांडुपुत्र अर्जुन के वध के लिए मांगी हुई इंद्र की शक्ति को तुमने घटोत्कच पर छुड़वा दिया। तुमसे बढ़कर महापापी कौन हो सकता है? मनुष्यों में अग्रगण्य कर्ण अर्जुन को जीतने की इच्छा से उत्तम पराक्रम कर रहा था।
उस समय नागराज अश्वसेन को, जो कर्ण के बाण के साथ अर्जुन के वध के लिए जा रहा था, तुमने अपने प्रयत्न से विफल कर दिया। फिर जब कर्ण के रथ का पहिया गड्ढे में गिर गया और वह उसे उठाने में व्यग्रतापूर्वक लंघन हुआ, उस समय उसे संकट पीड़ित एवं पराजित जानकर तुम लोगों ने मार गिराया। यदि मेरे कर्ण के तथा भीष्म और द्रोणाचार्य के साथ माया रहित सरल भाव से तुम युद्ध करते तो निश्चय ही तुम्हारे पक्ष की विजय नहीं होती। भगवान श्री कृष्ण बोले, गांधारी नंदन, तुमने पाप के रास्ते पर पैर रखा था, इसलिए तुम भाई, पुत्र, बांधव, सेवक और सुहृद गणों सहित मारे गए हो। वीर भीष्म और द्रोणाचार्य तुम्हारे दुष्कर्मों से ही मारे गए हैं। कर्ण भी तुम्हारे स्वभाव का ही अनुसरण करने वाला था, इसलिए युद्ध में मारा गया। मूर्ख, तुम शकुनि की सलाह मानकर मेरे मांगने पर भी पांडवों को उनकी पैतृक संपत्ति, उनका अपना राज्य लोभवश नहीं देना चाहते थे। दुर्मति, तुमने जब भीमसेन को विष दिया, समस्त पांडवों को उनकी माता के साथ लाक्षागृह में जला डालने का प्रयत्न किया और निर्लज्ज दुष्टात्मा द्यूत क्रीड़ा के समय भी सभा में रजस्वला द्रौपदी को जब तुम लोग घसीट कर ले आए, तभी तुम वध के योग्य हो गए थे। तुमने क्रीड़ा के जानकार सुबल पुत्र शकुनी के द्वारा उस कला को न जानने वाले धर्मज्ञ युधिष्ठिर को छल से पराजित किया था। उसी पाप से तुम रणभूमि में मारे गए हो। तुम्हारे ही अपराध से बहुत से योद्धाओं ने मिलकर युद्ध स्थल में जो अकेले बालक अभिमन्यु का वध किया था, इन्हीं सब कारणों से आज तुम भी रणभूमि में मारे गए हो। भीष्म पांडवों के अनर्थ की इच्छा रखकर समरभूमि में पराक्रम प्रकट कर रहे थे। उस समय अपने मित्रों के हित के लिए शिखंडी ने जो उनका वध किया है, वह कोई दोष या अपराध की बात नहीं है। आचार्य द्रोण तुम्हारा प्रिय करने की इच्छा से अपने धर्म को पीछे करके असाधु पुरुषों के मार्ग पर चल रहे थे, अतः युद्धस्थल में धृष्टद्युम्न ने उनका वध किया है। याद करो अर्जुन के उस पराक्रम को जिन्होंने तुम्हारे लिए उन दिनों गंधर्वों पर प्रकट किया था। गांधारी नंदन, पांडवों ने यहाँ तुम्हारे साथ जो बर्ताव किया है उसमें कौन सा अधर्म है? शत्रुओं को संताप देने वाले वीर पांडवों ने अपने बाहुबल का आश्रय लेकर क्षत्रिय धर्म के अनुसार ही विजय पाई है। तुम पापी हो इसलिए मारे गए हो। तुम जिन्हें हमारे किए हुए अनुचित कार्य बता रहे हो, वे सब तुम्हारे महान दोष से ही किए गए हैं।